Hello students, welcome to Get Set Learn Academy once again. तो इस video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ICSE Chemistry का next chapter, that is acid base and salt. ये video पर्टिकुलरली एसिड से रिलेटेड है, मतलब acids पूरा का पूरा हम इसमें कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो आपको acids इसमें, इस video को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो आपको कहीं एसिड पढ़ने का और, अ, जानने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। पूरा का पूरा डिटेल और शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में, हैंड रिटेड नोट्स के फॉर्म में हम इसको समझाएं, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा ICSE Chemistry में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्लास टेंथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर भी हो जाता है, acid base and salt. तो ये video किस पर है? एसिड पर। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं क्या है एसिड। ऑल acids, मतलब एक साइंटिस्ट था लावोजियर एंड डेवी, ठीक है ना, लावोजियर और डेवी दो साइंटिस्ट था, ये दोनों ना कुछ बताया था, क्या बताया था, अब क्यों बताया था, कैसे बताया था, वो बात की बात है, बट बताया क्या था जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो क्या बताया था, all acids compulsorily have hydrogen as their constituent elements. मतलब जितना भी acids होता है उसमें हाइड्रोजन होना है, ठीक है, हाइड्रोजन होना ही होना है। इन द फॉर्म ऑफ क्या, H plus ion, in the form of H plus ion, ध्यान में रखना होगा। और ये बताया कौन, लावोजियर और डेवी, ठीक है, <clears throat> हाँ लावोजियर और डेवी बताया, ठीक है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, all, all acids compulsorily have hydrogen as their constituent elements in the form of proton, ठीक है, H plus, H plus को हम लोग प्रोटॉन भी बोलते हैं। एग्जाम्पल में देख लेते हैं तो क्या है हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है, HCl जिसको बोलते हैं, तो इसमें भी H आ गया। सल्फ्यूरिक एसिड जिसको हम लोग H two S O four के नाम से भी जानते हैं और इसको हम लोग किंग ऑफ एसिड भी बोलते हैं, ठीक है ना, किंग ऑफ एसिड, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, ध्यान में रखिएगा, मतलब हाथ पर रखिए इस साइड और उस साइड जल के निकल जाएगा। तो H two S O four हो गया सल्फ्यूरिक एसिड, इसमें भी हमारा H plus ion है, यानी कि प्रोटॉन है, H plus है। नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक एसिड क्या होता है भाई, एच एन ओ थ्री, ठीक है ना, एच एन ओ थ्री, इसमें भी हमारा हाइड्रोजन है, तो यहाँ भी हो गया। तो ये बोल सकते हैं कि ये तीनों क्या हो गया, हमारा acids का एग्जाम्पल हो गया। अब देखिए एसिड वर्ड जो आया वो कहाँ से आया, ठीक है, ये तो हम लोग जान लिया। अब एसिड वर्ड्स कहाँ से आया भाई, तो एसिड वर्ड जो आया ना, लैटिन वर्ड एसिडस से आया। एक लैटिन वर्ड है एसिडस, एसिडस का मतलब होता है सॉर, जिसके वजह से इसको हम लोग बोलते हैं कि हाँ, इसका अगर फिजिकल प्रॉपर्टी पर पढ़ते हैं तो हम लोग क्या बोलते हैं कि ये थोड़ा सा सॉर होता है, खट्टा होता है टेस्ट में। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा एसिड कौन सा वर्ड से आया है, एसिडस लैटिन वर्ड से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, सम नेचुरली अकरिंग एसिड। अब कुछ, अ, जो एसिड जो होता है ना वो नेचुरली भी मिलता है और आर्टिफिशियल भी मिलता है। तो नेचुरली में क्या-क्या मिलता है वो हम लोग समझ लेते हैं, और जो आर्टिफिशियली होगा वो हम लोग बनाने सीख जाएंगे, मतलब प्रिपरेशंस देख लेंगे। तो अगर हम लोग नेचुरली देखते हैं तो क्या-क्या है, ठीक है। सबसे पहला एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड क्या है भाई, विनेगर जो हम लोग यूज़ करते हैं ना, विनेगर जिसको हम लोग सिरका भी बोलते हैं, विनेगर है ना, चाउमीन वगैरह में बनाते, चाउमीन वगैरह बना, बन, बाजार में जो खाते हैं ना उसमें यूज होता है, डालता है वाइट कलर का जो लिक्विड होता है वो हो गया।
सिट्रिक एसिड हो गया, जितना भी सिट्रस फ्रूट्स होता है, जैसे ऑरेंजेस हो गया, लेमन्स हो गया, और भी जितना भी एक हम लोग खाते थे बिहार में मिलता था अमलतास जिसको बोलते, बहुत ही ज़्यादा खट्टा होता था, ग्रीन कलर का लगता था, अमरूद जैसा है, फूल जैसा लगता था, ठीक है, बट इतना ज़्यादा खट्टा होता था ना, मतलब एकदम नेक्स्ट लेवल खट्टा था उसका, तो वो भी सिट्रस में आ गया, उसमें भी बहुत ज़्यादा खट्टापन था, सिट्रिक एसिड हो गया। ब्यूटायरिक एसिड हो गया, रैंसिड बटर, ठीक है ना, बटर में हो गया हमारा, ये सब में ब्यूटायरिक एसिड होता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, गैस्ट्रिक जूस हमारे पेट के अंदर, मतलब जो इंटेस्टाइन होता है ना, वहाँ से गैस्ट्रिक जूसेस जो रिलीज होता है, that is hydrochloric acid H C L. Formic acid क्या होता है? A sting of bees and ants, यानी कि जो मधुमक्खी हो गया, चींटी हो गया, ये सब जो काटता है ना, तो वो क्या करता है, बॉडी में हम लोग का फॉर्मिक एसिड रिलीज कर देता है, है ना। लैक्टिक एसिड के बारे में तो सॉर मिल्क, ठीक है, सोर मिल्क लिखा गया है, एक्चुअली यहाँ पर सॉर मिल्क होगा, एस ओ यू आर, ठीक है, तो इसको सॉर कर लीजिएगा, कर दें क्या, कर ही देते हैं, देखते इसको हम लोग सॉर कर देते हैं, एस ओ यू आर, ठीक है, सॉर मिल्क हो गया, ये हो गया हमारा। नेक्स्ट में मैलिक एसिड, मैलिक एसिड किस में होता है भाई? एप्पल में, ये इंपॉर्टेंट है, एप्पल में कौन सा एसिड पाया जाता है भाई? तो malic acid. Oleic acid, oleic acid कहाँ होता है भाई? ऑलिव ऑयल में, ओ से ऑलिव हो गया, ओ से ओलिक एसिड याद रखिएगा। ऑक्सैलिक एसिड क्या होता है भाई? वो कहाँ होता है? वो टोमेटो में पाया जाता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हमारे बॉडी में, बॉडी के लिए। स्टेरिक एसिड वो हो गया फैट्स। टार्टरिक एसिड हमारे ग्रेप्स में, टैमरिन में, एप्पल्स में भी टार्टरिक एसिड मिल जाता है, तो एप्पल्स में टार्टरिक एसिड भी है और हमारा क्या है, एक मैलिक एसिड भी है। यूरिक एसिड यूरिन में, ठीक है ना। तो ये सब हो गया नेचुरली अकरिंग acids हो गया, तो इसको ध्यान में रखना जरूरी है। एमसीक्यू में पूछा जा सकता है आपसे, मैच द फॉलोइंग में पूछा जा सकता है, कहीं भी कुछ भी दो ही ठो क्वेश्चन दे देगा, एमसीक्यू में पूछ देगा, चार ऑप्शन दे देगा, आपको कंफ्यूज कर देगा, है ना, तो ध्यान में रखिएगा। अब बात कर लेते हैं एसिड का प्रॉपर डेफिनेशन। तो acids are defined as compounds which contain one or more hydrogen atoms, one or more hydrogen atoms, जैसा कि हम लोग पहले भी देखे in the form of hydrogen plus, one or more hydrogen atoms and when dissolve in water, और जब उसको वाटर में डिसॉल्व किया जाता है, it produces H three O plus, that is hydronium ions, ठीक है, hydronium ions, the only positively charged ions, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना होगा। हाइड्रोजन तो है बट उसको जब पानी में डिसॉल्व किया जाता है ना, तो वो H three O plus ion release करता है, देता है, जो कि ओनली पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन है। तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। Compounds which contain one or more hydrogen atoms and when dissolve in water produces H three O plus, that is hydronium ions. ध्यान रखिएगा, hydronium ions, the only positively charged ions, ठीक है। तो अगर आपका एग्जाम में आ जाता है, अगर एक नंबर में भी है तो आप ये लिख के एक एग्जाम्पल लिख देते हो, देन आपको नंबर मिलना ही मिलना है, कटने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं acids के बारे में। अब देखिए एसिड मॉलिक्यूल जो है, ठीक है ना, वो फर्निशेज है किससे भाई, H प्लस आयन से, प्रोटॉन से। मतलब एसिड का जो मॉलिक्यूल है, ठीक है ना, एसिड जो भी है उसमें क्या है, हाइड्रोजन आयंस मिला हुआ है, यानी कि प्रोटॉन के फॉर्म में है, ठीक है। अब इन एक्वस सॉल्यूशन है ना, in aqueous solution, aqueous solution कहने का मतलब एक एक्वस सॉल्यूशन होता है, एक डाइल्यूटेड सॉल्यूशन होता है। एक्वस सॉल्यूशन कहने का मतलब आपका हो गया वाटर जिसमें मिक्स किया हुआ है, but it can't exist independently. मतलब ये हाइड्रोजन प्लस आयन जो होता है ना, बस लिटरली मेरा बताने का मतलब ये है कि एसिड मॉलिक्यूल्स में जो हाइड्रोजन प्लस आयन जो होता है ना, वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करता है। तो कैसे करता है भाई, तो it combines with water to form H three O. जब इसको पानी में मिलाया जाता है ना, तो ये पानी के साथ रिएक्ट करके, देखिए H plus और एच टू ओ रिएक्ट करके H three O plus ion बनाता है, और यही हम लोग को बताता है ये, और ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट भी कर जाता है हाइड्रोनियम आयन, ठीक है, और यही बताता है कि कोई भी चीज़ कितना ज़्यादा एसिडिक है। तो हाइड्रोजन तो चलो ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बट वो डिजॉल्व होकर हाइड्रोनियम आयन को भी बनाना चाहिए, ठीक है। क्लियर कर लिए, ये समझ में आ गया, हाइड्रोनियम आयन हो गया। चलिए अब H three O plus ion को हम लोग ओ एच थ्री प्लस भी लिख सकते हैं, कहीं कहीं आपको बुक्स वगैरह में मिल जाएगा O H three plus to exist independently in solution, जो सोल्यूशन में हमको इंडिपेंडेंटली मिल जाता है। Hydrogen is common in all acids, ये ध्यान में रखिएगा, सारा का सारा acids में हाइड्रोजन जो है ना वो कॉमन होता है। तो ये एसिड का कॉन्सेप्ट है, ध्यान में ध्यान में रखिएगा कैसे क्या होता है, H three O plus ion क्यों इंपॉर्टेंट होता है। H plus ion exist independently नहीं करता है तो उसको वाटर के साथ रिएक्ट कराकर H three O plus ion release कराया जाता है। तो यही बताता है कि वो कोई भी चीज़ कितना ज़्यादा एसिडिक है, ठीक है। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए वीडियो में, अगर वीडियो को अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और पसंद आ रहा है तो मतलब लाइक वाइक जो करना है कर लीजिए, और शेयर कर दीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स को भी अच्छा कंटेंट मिल जाए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, फॉर एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे देखो यहाँ पर हम लोग पढ़े कॉन्सेप्ट पढ़ लिए एसिड के बारे में। अब देख लेते हैं जैसे HCl को H2O में मिक्स किया गया, मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्लस वाटर, ये क्या निकाला, H three O plus ion, chlorine minus ion, chlorine ions निकल गया निगेटिव में, ठीक है। तो एच थ्री ओ प्लस आया, दैट मीन्स कि ये एसिडिक हो गया। H two S O four plus two H two O किया गया तो दो ठो हाइड्रोनियम आयन आ गया, ये हमारा अलग हो गया। H N O three that is nitric acid, H two O के साथ रिएक्ट किया, H three O plus ion आया, एन ओ थ्री माइनस अलग हो गया, ठीक है। ये तो इसलिए कहा जा रहा है कि H three O plus ion कितना इंपॉर्टेंट है। C S three C double O H मतलब एसिटिक एसिड हो गया, एच टू ओ के साथ रिएक्ट किया, एच थ्री ओ बना लिया, ये अलग हो गया। तो ध्यान में रखना होगा ये H three O plus ion very important है। वाटर के साथ, यानी कि हाइड्रोजन प्लस आयन जो होता है ना वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है। एसिड जो होता है ना जब उसको डाइल्यूट किया जाता है वाटर में, तो वाटर के साथ जब रिएक्ट करता है तो ये हाइड्रोनियम आयन रिलीज करता है, ठीक।
क्लासिफिकेशन ऑफ acids को देख लेते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ acids को अलग-अलग बेसिस पर हम लोग देखेंगे। तो जो पहला बेसिक है मेरा, बेसिस है मेरा डिपेंडिंग ऑन सोर्सेस है। क्या है? डिपेंडिंग ऑन सोर्सेस, मतलब ये acids हमको मिल कैसे कैसे रहा है उसके बेसिस पर इसको क्लासीफाई किया गया। तो सबसे पहला जो है ना, that is organic acid. Organic acid क्या होता है भाई? Obtained usually from plants, plant से नॉर्मली मिल जाता है ऑर्गेनिक एसिड। अब जैसा कि हम लोग शुरुआत में पढ़े थे ना, यहाँ पर देखें ये वाला जो पढ़े इसमें कुछ कुछ है, जैसे आपका यहाँ पर बीज और एंड्स भी है, तो फॉर्मिक एसिड हमको मिल रहा है। तो मोस्टली हम लोग को प्लांट से मिल जाता है, बट कुछ कुछ है जो हम लोग को एनिमल से ही मिल जाता है। तो प्लांट्स एंड एनिमल से मिल रहा है, दैट मीन्स कि वो हमारा ऑर्गेनिक हो गया, ऑर्गेनिक acids हो गया। Contain carbon atom along with hydrogen atom. इसमें ऑर्गेनिक acids में कार्बन एटम का होना बहुत जरूरी है, carbon atom with hydrogen atom. Example में क्या लिख सकते हैं, जैसे oxalic acid C double O H whole two, acetic acid C S three C double O H, ये सब सारा क्या हो गया, ऑर्गेनिक एसिड है। नाम याद रखिएगा, ऑक्सैलिक एसिड, एसिटिक एसिड, ये सब सारा चीज़, ठीक है। ऑर्गेनिक एसिड है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हम लोग कार्बन के चैप्टर में पढ़ते हैं जब नोमेनक्लेचर वगैरह पढ़ते हैं, बट अभी हम लोग पढ़ रहे हैं ऑर्गेनिक acids. तो ऑर्गेनिक acids में क्या हो गया, सी डबल ओ एच का whole two, acetic acid C S three C double O H, oxalic acid और एसिटिक एसिड। ऑक्सैलिक एसिड किस में था, देखिए हम दिखाते हैं, हम्म, ऑक्सैलिक एसिड किस में था, टोमेटोज में, ठीक है, हमारे बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट भी है, अच्छा भी है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर, ये ऑर्गेनिक एसिड जो होता है ना वो वीक acids होता है, कमज़ोर होता है, बहुत ज़्यादा घातक नहीं होता है, बहुत ज़्यादा हानिकारक नहीं होता है, ठीक है। Do not ionize completely in solution. अब ये वीक होने का वजह क्या है, क्योंकि ये सॉल्यूशन में यानी कि वाटर सॉल्यूशन में जब जाता है तो पूरा का पूरा आयोनाइज नहीं होता है, पूरा कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होता है, तो ज़्यादा मात्रा में H three O plus ion यानी कि हाइड्रोनियम आयन नहीं बनाता है, जिसकी वजह से हम लोग उसको वीक बोल देते हैं। It contains ions as well as molecules, इसमें आयंस भी होता है और अलग तरह का मॉलिक्यूल्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा, ये ऑर्गेनिक एसिड का कहानी हो गया। आगे बढ़ते हैं, इनऑर्गेनिक एसिड। अब इनऑर्गेनिक एसिड यानी कि मिनरल acids हो गया, जो लैब में बन रहा है, चाहे है ना, जिसको मतलब प्लांट्स और एनिमल से नहीं मिल रहा, तो वो हो गया इनऑर्गेनिक एसिड। ऑब्टेन्ड फ्रॉम, देखिए मिनरल एसिड तो हम पहले लिख दिए, obtained from minerals, obtained from minerals, they do not contain carbon except H two C O three. इसमें कार्बन का, अ, मतलब प्रेजेंस ही नहीं होता है, इनऑर्गेनिक एसिड में कार्बन नहीं होता है, लेकिन एक्सेप्शन तो है ना, exception is always there, chemistry में तो हम लोग बोलते ही हैं। तो कार्बनिक एसिड जो है ना एच टू सी ओ थ्री, उसमें कार्बन होता है। अब ये कार्बनिक एसिड का यूज़ कैसे कैसे हो जाता है भाई, ये वीक मिनरल एसिड है, नॉन कोरोसिव होता है, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक नहीं होता है, मतलब किसी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाता था, that's why use in soft drinks, ठीक है ना, इसको सॉफ्ट ड्रिंक्स में, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह में यूज़ कर लिया जाता है। तो ये कार्बनिक एसिड हमारे लिए खतरनाक नहीं है। अब ज़्यादा पीना, कोई भी चीज़ का अति कर देना तो अति, अति का अंत ही होता है, ठीक है।
अब obtain from minerals, strong acid and completely ionize कब होगा भाई, high concentration of H three O ion. अब जैसे ये आ, हम बोल रहे हैं they do not contain carbon except, अच्छा ये तो हो गया ऑब्टेन फ्रॉम मिनरल्स हो गया, मिनरल acids ये सब। चलिए इनऑर्गेनिक एसिड, स्ट्रॉन्ग acids होता है जिसको हम लोग लैब में बना रहे हैं, कंप्लीटली आयोनाइज, ये कंप्लीटली आयोनाइज हो जाता है। अभी हम लोग ऑर्गेनिक में क्या पढ़े थे, contain as well as molecules do not ionize completely, do not ionize completely, लेकिन इनऑर्गेनिक क्या होता है, कंप्लीटली आयोनाइज हो जाता है और ज़्यादा मात्रा में high concentration of H three O plus यानी कि हाइड्रोनियम आयन रिलीज करता है, जिसके वजह से क्या हो जाता है, हम लोग उसको स्ट्रॉन्ग एसिड का नाम दे देते हैं। ठीक है, चलिए भाई आगे आते हैं, कुछ और पढ़ लेते हैं। Acids which contain oxygen along with hydrogen, यानी कि वैसा acids जिसमें ऑक्सीजन के साथ hydrogen and some other elements are मिला हुआ है, उसको हम लोग ऑक्सी acids बोलते हैं। ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है ये, ऑक्सी acids का डेफिनेशन है। ठीक है, acids which contain oxygen along with hydrogen and some other elements are called oxy acid. Example में नाइट्रिक एसिड, देखिए इसमें ऑक्सीजन तो है ही, कुछ अलग एलिमेंट नाइट्रोजन मेरा आ गया है, हाइड्रोजन है ही, तो एच एन ओ थ्री हो गया। इसमें सल्फ्यूरिक एसिड में देखिए ऑक्सीजन तो मेरा है ही, हाइड्रोजन तो मेरा है ही, और एक क्या आ गया, सल्फर आ गया, तो एच टू एस ओ फोर ये हमारा क्या हो गया, ऑक्सी acids में आ गया। एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, और ICSE में इंटरनल क्वेश्चंस भर भर के आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट में देखते हैं हाइड्रा acids क्या होता है। Hydro acids contain hydrogen and non metallic elements. इसमें हाइड्रा acids यानी कि इसमें हम लोग बात कर रहे हैं हाइड्रा acids के बारे में, जिसमें हाइड्रोजन होता है और non metallic elements and non oxygen, मतलब ऑक्सीजन नहीं होता है, नॉन मेटेलिक एलिमेंट्स होता है एक, और हाइड्रोजन तो होता ही है। जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारा एच सी एल हाइड्रोजन होगा और एक नॉन मेटेलिक एलिमेंट है तो क्लोरीन क्या हो गया हमारा नॉन मेटेलिक एलिमेंट हो गया। ठीक है, ऑक्सीजन तो है ही नहीं। हाइड्रोब्रोमिक एसिड, हाइड्रोब्रोमिक एसिड जिसको हम लोग एच बी आर के नाम से भी जानते हैं, एच बी आर, इसमें हाइड्रोजन भी है, ब्रोमीन भी है, तो ये हो गया हमारा नॉन मेटेलिक एलिमेंट और ऑक्सीजन तो है ही नहीं, तो ये हमारा क्या हो गया, हाइड्रा acids हो गया, और ये क्या हो गया, ऑक्सी acids हो गया, ध्यान में रखिएगा। आगे देखते हैं दूसरा जो बेसिस आता है, अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे organic inorganic depending on their concentration. Concentration कहने का मतलब क्या है कि कितना ज़्यादा एसिडिक है, कम एसिडिक है, उसमें एसिड का मात्रा कितना, हाइड्रोनियम आयन कितना है, कितना कम है, कितना ज़्यादा है, उसके बेसिस पर। तो सबसे पहला चीज़ आता है that is concentrated acid. Concentrated acid क्या बोलता है भाई, acids contains a small amount of water और नो वाटर, यानी कि वैसा एसिड जिसमें बहुत कम मात्रा में पानी होता है, ना के बराबर पानी होता है, उसको कॉन्सेंट्रेटेड एसिड या कॉन्क एसिड बोलते हैं। ठीक है, कंसंट्रेशन का मतलब यहाँ लिख दिया amount of acid present in definite amount of its aqueous solution. ठीक है, amount of acids present in definite amount of its aqueous solution. हाँ, कंसंट्रेशन का मतलब कि कितना मात्रा में acids है किसी भी, अगर मान लेते हैं हम किसी एसिड सॉल्यूशन को ले लेते हैं तो उसमें एसिड कितना है और पानी कितना है। अगर ज़्यादा एसिड है तो हाई कंसंट्रेशन, लो एसिड है तो लो कंसंट्रेशन, ये ध्यान में रखना होगा। तो कंसंट्रेटेड एसिड क्या हो गया भाई, acids contain a small amount of water और नो वाटर, जिसमें वाटर नहीं है और या तो बहुत कम अमाउंट में वाटर होता है। डाइल्यूट एसिड क्या होता है भाई? Acids contains more amount of water, यानी कि जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी होता है, जाहिर सी बात है उसका कंसंट्रेशन कम हो जाएगा। इसमें कंसंट्रेशन क्या हो गया एसिड का, हाई हो गया। इसमें कंसंट्रेशन क्या हो गया, लो हो गया। अब लो की वजह से कंसंट्रेशन लो नहीं बोल के हम लोग इसको डाइल्यूट acids बोल देते हैं, जिसमें क्या है, पानी का मात्रा ज़्यादा होता है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। देखिए ये एक अच्छा कॉन्सेप्ट है और यहाँ से क्वेश्चंस भी आता है। क्या है देख लीजिए, कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। In order to dilute an acid for acid, acid for acid into water in a small pour है, यहाँ पर फॉर लिखा गया है, ठीक है, यहाँ पर पॉर होगा मतलब डालना, ठीक है। In order to dilute an acid, ठीक है, पॉर एसिड इनटू वाटर, मतलब अगर हम लोग को एसिड को डाइल्यूट बनाना है तो हम लोग क्या करते हैं ना, एसिड को पानी में डालना उचित होता है, है ना, उचित होता है, ना कि एसिड में पानी डालना। जैसा कि यहाँ पर फोटो में दिया हुआ है, water to acid is good and acid to water is very dangerous, मतलब डिजास्टरस, है ना। Amounts and, and stir constantly, stir यहाँ पर गलती लिखा गया है, कुछ कुछ स्टिर होगा, S T I R, stir मतलब मिलाना, ठीक है। Water is not added to acid as it is an exothermic process. अब देखिए होता क्या है, वाटर को अगर हम लोग एसिड में डालते हैं तो कम, ये होता है एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। जैसे ही वाटर इसमें डालेंगे तो बहुत ज़्यादा मात्रा में हीट रिलीज होगा, तो जो ऊपर का जो, जो पहले जो पानी जो पहुंच रहा है ना, वो पहुंचते ही क्या बन जाएगा, वेपर बनेगा और स्प्लैशेस होने का चांसेस होता है, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, सीवियर बर्निंग हो सकता है और हो सकता है ग्लास भी टूट जाए, ग्लास टूट जाएगा तो बस कहानी कहानी गोल। उसके बाद कर क्या सकते हैं हम लोग, हम लोग क्या कर सकते हैं, पानी ज़्यादा मात्रा में ले लेते हैं और उसमें फिर हम लोग एसिड धीरे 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 मिलाते हैं और स्टिर करते रहते हैं किसी भी चीज़ से, तो वो एक अच्छा तरीका हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा कि एसिड को पानी में मिलाया जाता है, ठीक है ना, धीरे धीरे करके, ना कि पानी को ही एसिड में मिलाया जाता है। ये वाला गलत तरीका है, ये वाला सही तरीका, तो इससे क्वेश्चंस आता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं the strength of an acid, यहाँ पर सी लिखा गया है एसिड, ठीक है। Strength of an acid depends on the degree of ionization and the concentration of hydronium ions, ठीक है। अब देखिए किसी भी acids का जो कंसंट्रेशन सॉरी स्ट्रेंथ है वो किस पर डिपेंड करता है, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन। तो डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन को हम लोग अल्फा से डिनोट करते हैं, and the concentration of hydronium ions, यानी कि जितना ज़्यादा हाइड्रोनियम आयंस हुआ मिला उतना ज़्यादा उसका अल्फा का वैल्यू इंक्रीज कर गया और डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन हो गया। तो हम लोग फॉर्मूला लिख लेते हैं इससे, एक तो बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है, न्यूमेरिकल्स वगैरह नहीं आता है, बट जानना जरूरी है। डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन यानी कि अल्फा is equal to कितना हो गया, number of acids molecules ionized, कितना मॉलिक्यूल्स आयोनाइज्ड हुआ है by total number of acid molecule present in aqueous solution, aqueous solution, total number of acid molecules present in aqueous solution, ठीक है। ये सिर्फ फॉर्मूला बताने के लिए, और परसेंटेज निकाल रहे हैं तो हम लोग इंटू हंड्रेड कर ही देते हैं।
क्लियर है? अब इसके बेसिस पर एक कंक्लूजन निकलता है। कंक्लूजन क्या निकलता है? If the degree of ionization for an acid is greater than thirty percent, अगर ये वैल्यू हम लोग फाइंड करते हैं और आ जाता है मेरा तीस डिग्री से बड़ा, मतलब ग्रेटर देन थर्टी डिग्री है अल्फा का वैल्यू, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन अगर थर्टी डिग्री से बड़ा आ गया है तो वो क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग acids के कैटेगरी में चला जाएगा, और लेस देन थर्टी आ गया तो वो कहाँ चला जाएगा, वो वीक acids के कैटेगरी में चला जाएगा। तो ध्यान में रखना है ये इसका कंक्लूजन, ठीक है, greater than thirty, thirty percentage and less than thirty percentage, तो ग्रेटर थर्टी परसेंटेज में स्ट्रॉन्ग एंड स्मॉलर यानी कि लेस देन थर्टी परसेंट में weak. Ionization, degree of ionization alpha से डिनोट करते हैं, H three O plus ion concentration बताता है, ये डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन का फॉर्मूला है, ध्यान में रख सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। आगे देख लेते हैं, डिपेंडिंग ऑन द बेसिसिटी, ठीक है, तीसरा कैटेगरी यानी कि तीसरा बेसिस क्या है एसिड को क्लासीफाई करने का। The basicity of an acid is defined as the number of hydronium ions that can be produced by the ionization of one molecule of that acid. मतलब बेसिसिटी का मतलब क्या हो गया कि ionization of one molecule, one molecule acid में, ठीक है ना, कितना हाइड्रोनियम आयन रिलीज हो रहा है, define as a number of hydronium ions that can be produced, कितना हाइड्रोनियम आयन प्रोड्यूस हो रहा है बाय द आयोनाइजेशन ऑफ कितना, one molecule of that acid, जिस एसिड का भी फाइंड कर रहे हैं उसका वन मॉलिक्यूल में। क्लियर है? जैसे एच सी एल में हाइड्रोक्लोरिक एसिड एग्जांपल्स हम लोग जानते हैं, बेसिसिटी पर हम लोग भी बोल सकते हैं एच थ्री ओ में। तो अब बेसिसिटी के आधार पर हम लोग मोनोबेसिक्स, डाइबेसिक, ट्राइबेसिक ये सब चीज़ देखेंगे। तो सबसे पहले क्या आता है भाई, monobasic acids, ionize in one step, ठीक है ना, ये एक स्टेप में आयोनाइज हो जाता है, एक स्टेप में आयोनाइज हो जाता है। तो प्रोड्यूस वन हाइड्रोनियम आयन, यानी कि अगर एक हाइड्रोनियम आयन प्रोड्यूस कर रहा है इसका मतलब ये क्या होगा, उसके बेसिस पर देखा जाए तो ये एसिड स्ट्रांग होगा या वीक होगा, तो थोड़ा सा वीक होगा क्योंकि कम मात्रा में हाइड्रोनियम आयन आ रहा है, इसका मतलब थोड़ा सा वीक होगा। ज़्यादा मात्रा में हाइड्रोनियम आयन मिलेगा हम लोग को तो ज़्यादा बोलेंगे कि वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो यहाँ मोनोबेसिक एसिड है, मोनो का मतलब होता है वन, ठीक है, Monobasic acid ionize in one step, mono का मतलब हो गया वन, यानी कि ये एक स्टेप में आयोनाइज हो जाता है। Produce one H three O plus ion per molecules, एक मॉलिक्यूल्स में एक मॉलिक्यूल उस एसिड का जिस एसिड के बारे में चर्चा होगा, ठीक है ना, तो एक मॉलिक्यूल उस एसिड का और उसमें कितना निकल रहा है hydronium ion, H three O plus एक आयन निकल रहा है, ठीक है, तो एक मॉलिक्यूल में एक आयन निकला है। जैसे यहाँ पर एच सी एल है तो H C L plus H two O, H three O plus और C L minus, only one hydronium ion निकल रहा है। अब ऐसा कुछ और भी एग्जाम्पल्स होता है जैसे H B R hydrogen bromide, H N O three nitric acid, ठीक है, H I hydrogen iodide, C S three C double O H acetic acid, ये सब क्या होता है, ये सब होता है मोनोबेसिक। अच्छा एक और चीज़ बता देते हैं, अच्छा इधर बताया हुआ ही है, उधर ही देख लेंगे, ठीक है। ये मोनोबेसिक है, तो एग्जाम्पल आप लोग ध्यान में रखिएगा। एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है, इंपॉर्टेंट देखिए, basicity of an acid is depends not on the number of hydrogen atom, मतलब कि कितना हाइड्रोजन एटम्स है उस पर बेसिसिटी डिपेंड नहीं करता है, इसलिए लिखा गया basicity of an acid is depends not on the number of hydrogen atoms, basicity of acid is depend upon the number of ionizable hydrogen atoms. कितना हाइड्रोजन एटम्स है इस पर डिपेंड नहीं करता है, कितना आयोनाइजेबल हाइड्रोजन एटम्स है, कितना आयोनाइज हुआ है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे एसिटिक एसिड का बात करते हैं, C S three C double O H होता है, ठीक है। तो C S three C double O H में यहाँ पर है हमारा कितना, फोर हाइड्रोजन है, देखिए तीन हाइड्रोजन यहाँ पर है और एक हाइड्रोजन यहाँ पर है, चार हाइड्रोजन है। बट कार्बन के साथ वाला हाइड्रोजन जो है ना कभी अलग नहीं होता, इसलिए हम नीचे लिख दिए कार्बन के साथ वाला हाइड्रोजन अलग नहीं होगा, तो इट इज़ मोनोबेसिक। इसका मतलब ये तीन को हम लोग नहीं देखेंगे, हम सिर्फ देखेंगे ये। तो यहाँ पर हाइड्रोजन मेरा क्या हो गया, मोनोबेसिक हो गया, एक हाइड्रोजन है इसलिए मोनोबेसिक है। और मोनोबेसिक में कितना होता है भाई, कितना हाइड्रोनियम आयन रिलीज होता है, तो एक हाइड्रोनियम आयन रिलीज होता है, C S three C double O H और एच टू ओ, तो एच थ्री ओ प्लस और फिर C S three C double O minus, ठीक है। ये एक क्यों आया, यहाँ पर चार था तो हम इसको मोनोबेसिक क्यों बोले, ये सारा का सारा हम समझाएं, ठीक है। आप एक बार दो बार मतलब थोड़ा सा फॉरवर्ड जाकर, सॉरी बैकवर्ड भी जाकर देखिएगा ना तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर तीन हाइड्रोजन था और यहाँ पर एक हाइड्रोजन था, टोटल मिलाकर तो चार हो गया। बट इसको मोनो क्यों बोले, क्योंकि ये कार्बन के साथ है, कार्बन का जो वैलेंसी होता है टेट्रा वैलेंसी, कार्बन अपने साथ हमेशा चार चीज़ रखेगा ही रखेगा, ठीक है। तो ये वाला इसके साथ है और कार्बन के साथ जो कुछ भी रहेगा ना, जो भी हाइड्रोजन रहेगा वो कभी भी अलग नहीं होगा। तो अलग कौन सा होगा, ये, तो यही अलग होगा, तो इसी को हम लोग बोल दिए, सिंगल है तो मोनोबेसिक बोल दिए, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट है डाइबेसिक एसिड। डाइबेसिक acids में क्या होगा, डाई का मतलब होता है two, ionize in two steps, ठीक है। तो it produces H three O plus ions per molecules of acid, कितना, टू हाइड्रोनियम आयंस रिलीज करता है। जैसे एग्जांपल में बहुत सारा है, H two S O four हो गया, फिर H two C two O four हो गया, ऑक्सैलिक एसिड बोलते हैं, H two S O three हो गया, सल्फ्यूरस हो गया, H two C O three हो गया, कार्बनिक हो गया, है ना। ये एस ओ थ्री है और ये सी ओ थ्री है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है, कार्बोनिक हो गया। जैसे कैसे इसको हम लोग रिएक्शंस के बेसिस पर देखेंगे, देखिए H two S O four plus H two O, हम लोग को मिला H three O plus ion और H S O four minus, H S O four minus. अब इस चीज़ को उठाकर हम लोग यहाँ लेके आए H S O four minus और फिर प्लस एच टू ओ किए तो एच थ्री ओ प्लस और S O four two minus, क्योंकि हम लोग को क्या करना है, हाइड्रोजन को अलग करना है। तो धीरे धीरे करके एक एक स्टेप करके हाइड्रोजन को अलग करते हैं, ठीक है, जो होने लायक है तभी तो। तो ये इसमें आयोनाइजेशन कितना होता है, दो स्टेप में हो जाता है, किसमें, डाइबेसिक में। उसी तरीके से H two C O three का भी है, H H two C O three plus H two O हो गया, यहाँ H three O plus ion निकल गया, एच सी ओ थ्री आ गया। अब यही वाला चीज़ यहाँ पर आ जाएगा, क्योंकि इससे भी हमको एच टू निकाल, एच निकालना है, तो एच सी ओ थ्री हो गया और यहाँ H two, H two O, तो एच थ्री ओ प्लस हो गया और यहाँ पर सी ओ टू माइनस निकल गया। तो दो स्टेप में डाइबेसिक acids हमेशा दो स्टेप में आयनाइज हो जाता है।
ठीक है, it produces two hydronium ions per molecules of acid. अब बात करते हैं डाइबेसिक्स में ही थोड़ा सा और। Dibasic acids have two replaceable hydrogen ions, ठीक है ना। डाइबेसिक्स में क्या होता है, दो रिप्लेसेबल हाइड्रोजन होता है। Therefore they form one acid salt and one normal salt, जिसके वजह से ये बनाता क्या है, एक वन एसिड सॉल्ट बनाता है और एक नॉर्मल सॉल्ट बनाता है। जैसे एग्जांपल में N A O H plus H two S O four, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया ये, और ये H two S O four हो गया डाइबेसिक। अब देखिए ये बना रहा है N H, N A H S O four plus H two O, जो कि है एसिडिक सॉल्ट, एन ए एच, ठीक है, एस ओ फोर, ये हो गया sodium hydrogen sulphate, sodium hydrogen sulphate, ये हो गया एसिड सॉल्ट। अब अगर इसके साथ दूसरा लगा देते हैं, मतलब बोले थे ना टू रिप्लेसेबल हाइड्रोजन है, तो two N A O H plus H two S O four कर देते हैं, तो N A two S O four हो जाता है प्लस टू एच टू ओ हो जाता है, और ये होता है हमारा नॉर्मल सॉल्ट जिसको हम लोग सोडियम सल्फेट बोलते हैं। तो ध्यान में रखना है, dibasic acids, acids have replaceable two replaceable hydrogen ions, दो रिप्लेसेबल हाइड्रोजन आयंस होता है जिसकी वजह से दो रिएक्शन बनाना पड़ा। Therefore they form one acid salt and one normal salt, जिसके वजह से एक एसिड सॉल्ट बनता है और एक नॉर्मल सॉल्ट बनता है, ठीक है। नेक्स्ट में है ट्राइबेसिक एसिड। ये ट्राइबेसिक एसिड भी इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं। सेम है जैसे पहले से पढ़ते आ रहे हैं। Acid which on ionization in water produce three hydronium ions, H three O plus कितना निकलेगा, तीन ions per molecules of the acid are called tribasic acid. जैसे फॉस्फोरिक एसिड हो गया H three P O four, citric acid हो गया C six H eight O seven. अब ये कैसे होता है तीन स्टेप में, वो भी देख लेते हैं। एच थ्री ओ फोर को उठाते हैं, H three O four plus H two O निकला, H three O plus H two P O four minus. अब एच टू पी ओ फोर को फिर यहाँ पर रिएक्टेंट में ले आए, एच टू पी ओ फोर और प्लस एच टू ओ निकला एच थ्री ओ प्लस और फिर एच पी ओ फोर का टू माइनस। अब फिर इस चीज़ को यहाँ पर लेके आए क्योंकि हमको हाइड्रोजन अभी तक अलग नहीं हुआ है, तो H P O four two minus plus H two O H three O plus हो गया और यहाँ P O four three minus हो गया। तो आप देख रहे हैं फाइनली मेरा हाइड्रोजन इससे अलग हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है हम लोग को, तीन बार तीन स्टेप में दिखाना होगा और ये तीन स्टेप में आ, हमारा निकलेगा। तो तीन हाइड्रोनियम आयन निकल गया, कितना पर मॉलिक्यूल, यानी कि हर एक मॉलिक्यूल में कितना निकलेगा भाई, तीन हाइड्रोनियम आयन निकलेगा, ध्यान में रखिएगा। H three P O three dibasic acids. अब देखो हम लोग इसको डाइबेसिक एसिड्स क्यों बोल सकते हैं, एच थ्री पी ओ थ्री है तो ये इसमें तीन, बट बोलेंगे इसको डाइबेसिक। क्यों डाइबेसिक एसिड बोलते हैं, चलिए। In oxy acids of the phosphorus hydrogen, ठीक है ना, phosphorus hydrogen atoms which are attached to oxygen atoms are replaceable. अब देखिए इसमें होना क्या है, देखिए in oxy acids of the phosphorus Hydrogen atoms, phosphorus hydrogen atoms है ना। ऑक्सी acids कौन सा हो गया, जिसमें हमारा ऑक्सीजन होता है, हाइड्रोजन होता है और एक अदर एलिमेंट होता है ऑक्सी acids में, ठीक है। और इसमें phosphorus hydrogen atoms which are attach to oxygen, directly किससे अटैच्ड है भाई, फास्फोरस से oxygen attached, oxygen atoms are replaceable. Hydrogen atoms directly bonded to phosphorus atoms are not replaceable. Hydrogen atoms directly bonded to phosphorus मतलब क्या, वैसा हाइड्रोजन जो डायरेक्टली फास्फोरस से अटैच्ड है वो रिप्लेसेबल नहीं होगा। और पहले में क्या कहा जा रहा था, in oxy acids of the phosphorus hydrogen atoms which are attached to oxygen, hydrogen atoms which is attached to the oxygen वो रिप्लेसेबल होगा। तो यहाँ से रिप्लेसेबल हो सकता है बट ये रिप्लेसेबल नहीं होगा, ध्यान में रखने वाली चीज़ है। तो ये एक मतलब, अ, बुक में दिया हुआ था अलग से, तो हम आपको समझा दिए, that is H three P O three dibasic acid होता है ये, ठीक है। एच थ्री देख के आप, अ, ट्राइबेसिक मत बना दीजिएगा, H three P O three that is dibasic acid, exception में देख लेना है। Tribasic acids can form two different acid salts. Tribasic acid जो होता है ना वो अलग-अलग दो तरीके का अलग, दो अलग तरीके का acid salts and one normal salts बनाता है, because they have three replaceable hydrogen atom. अभी इसके पहले हम लोग क्या पढ़े, इसके पहले हम लोग पढ़े यहाँ पर, इसमें क्या हो रहा था, वन एसिड सॉल्ट और वन नॉर्मल सॉल्ट। क्यों? क्योंकि दो रिप्लेसेबल हाइड्रोजन था। इसमें क्या हो रहा है भाई, इसमें हो रहा है थ्री, कहाँ गया, form two different acid salt, two अलग अलग सॉल्ट हो गया एंड वन नॉर्मल सॉल्ट, यानी कि टोटल मिलाकर तीन हो गया, तीन स्टेप था, तीन हो गया। अब देखिए क्या, NaOH plus H three P O four, N A H two P O four plus H two हो गया। अब N A H two P O four को नाम क्या देते हैं, monosodium dihydrogen phosphate, monosodium dihydrogen phosphate, नाम पढ़ लीजिएगा, हो सकता है एग्जाम एग्जाम में दिखे, ठीक है। अब आते हैं दूसरा step, two N A O H plus H three P O four, N A two H P O four हो गया। अब देखिए यहाँ से एक हाइड्रोजन रिप्लेस हो गया, टू एच टू। अब इसको बोलते हैं डाइसोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट, ठीक है, डाइसोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट। अब आते हैं three N A O H plus H three P O four में, तो N A three P O four plus three H two O, ये क्या हो गया, ट्राइसोडियम फॉस्फेट, इसमें से हाइड्रोजन अलग हो गया। तो हाइड्रोजन को रिप्लेस करना होता है, अलग हटाना होता है, ठीक है। समझ में आ गया ये ट्राइबेसिक acids में क्या हो गया, नाम ध्यान में रख लीजिएगा। Tribasic acids can form two different acid salt and one normal salts, दो एसिडिक सॉल्ट्स और एक नॉर्मल सॉल्ट प्रोड्यूस करता है। प्रीपरेशन ऑफ acids में आ जाते हैं। अब हम लोग acids को बनाएंगे, अभी तो नेचुरली मिल रहा था, तो चलो ठीक है वो अच्छा था, अब आर्टिफिशियली जो है वो लैब में बनता कैसे। तो सबसे पहला जो मेथड है प्रीपरेशन ऑफ acids का, बाय the synthesis process. अब सिंथेसिस प्रोसेस क्या होता है, binary acids are prepared by this method. इस बेसिस में, मतलब इस मेथड से क्या होता है ना, हम लोग बाइनरी acids बनाते हैं जिसमें कि दो एलिमेंट्स होता है। ध्यान में रखिएगा, बाइनरी acids है जिसमें कि दो एलिमेंट्स होता है। यहाँ पर सब मेंशन कर दिए हैं, इसलिए आपको कभी कोई दिक्कत ना हो नोट्स देख के। होगा क्या, hydrogen plus non metal gives acid. तो हाइड्रोजन ले लेते हैं H2 और कोई नॉन मेटल क्लोरीन ले लिए, तो मेरा बन गया two H C L, that is hydrogen chloride. Binary form दो हो गया, एक हाइड्रोजन और एक क्लोरीन। फिर हाइड्रोजन बी आर टू ले लिए, H B R hydrogen bromide बन गया। फिर ले लिए हाइड्रोजन और एक sulphur H two S hydrogen sulphide बन गया। ठीक है, तो ध्यान में रखना है by synthesis hydrogen plus non metal. अब ये वाला एक जनरल टर्म है, इसको आपको ध्यान में रखना होगा कि hydrogen plus non metal gives acid. अब एसिड में एक दो अगर आप याद रख लेते हैं तो आपको अच्छा है, uh, क्या बोलते हैं उसको, uh, आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। आपको प्रैक्टिस करोगे तो आप अच्छे से लिख पाओगे। नेक्स्ट में आते हैं by the action of water on non metallic और acidic oxide. By the action of water on non metallic और एसिडिक ऑक्साइड, मतलब नॉन मेटेलिक और एसिडिक ऑक्साइड पर वाटर का एक्शन कराना, मतलब वाटर से रिएक्ट कराना। जैसे एसिटिक ऑक्साइड हो गया, यहाँ पर वाटर है, हमको एसिड मिल गया, तो S O three acetic oxide हो गया, H two O H two S O four that is sulphuric acid, S O two H two O H two S O three मिल गया sulphurous acid, C O two H two O मिला है उसमें दिए साथ में H two C O three that is carbonic acid. Carbonic acid पता है ना, नॉन कोरोसिव होता है, सॉफ्ट ड्रिंक्स में यूज होता है समथिंग। P two O five H two O two H three P O four हो गया phosphoric acid, N two O five H two O हो गया two H N O three nitric acid. तो इतना आपको ये सब ध्यान में रखना होगा। और ये जो एसिडिक ऑक्साइड जो था ना, वो सारा का सारा क्या था, ओनली ऑक्सी acids था, ओनली ऑक्सी acids था, मतलब ऑक्सीजन है और उसके साथ कोई एलिमेंट लगा हुआ है। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, ओनली ऑक्सी acids, इसलिए यहाँ पर मेंशन कर दिए। तो कैसे एक रिएक्शंस बन रहा है, ये जनरल टर्म है, ये आपको ध्यान में रखना है। NO2, अब देखिए यहाँ पर NO2 का बात कर रहे हैं। NO2 is called the mix और डबल एसिड एनहाइड्राइड, ठीक है ना, anhydride, double acid anhydride, because two acids nitrous acid and nitric acids are form react with water. अब देखो इसको NO2 को हम लोग बोलते हैं डबल एसिड एनहाइड्राइड। ऐसा क्यों, ठीक है ना, क्योंकि because two acid nitrous acid and nitric acids are formed react with water. अगर हम इसको वाटर के साथ रिएक्ट कराते हैं ना तो हमको दो एसिड मिलता है और उसी दो acids की वजह से डबल एसिड एनहाइड्राइड बोलते हैं। तो NO2 को अगर H2O से मिलाते हैं तो हमको HNO2 भी मिलता है और HNO3 भी मिलता है, यानी कि ये नाइट्रस एसिड हो गया और ये नाइट्रिक एसिड हो गया। सबका मेंशन नाम यहाँ पर किया हुआ है, आपको दिक्कत नहीं होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट में है तीसरा number, by the oxidation of non metals. तो नॉन मेटल के साथ हम लोग एसिड को रिएक्ट कराएंगे, हम लोग को मिलेगा एसिड, वाटर और ऑक्साइड। तो नॉन मेटल एक सल्फर ले लेते हैं और एक एच एन ओ थ्री ले लिए, एसिड ले लिए, हमको मिला क्या, एच टू एस ओ, मतलब एसिड से acids बन रहा है, H two S O four, H two O और फिर हमारा ऑक्साइड मिल गया, कोई नाइट्रोजन ऑक्साइड। फिर उसी तरीके से फॉस्फोरस लिए, एच एन ओ थ्री हो गया, H three P O four हो गया, एच टू ओ हो गया और फिर फाइव एन ए टू। मतलब ये रिएक्शन विक्शन है, आपको ध्यान में रखना होगा और बैलेंस करने भी सीखना होगा। जनरल टर्म आपको ये याद रखना पड़ेगा, तभी जाकर आप equations एग्जाम में लिख भी पाओगे। बाई डिस्प्लेसमेंट आ जाते हैं, अब डिस्प्लेसमेंट मेथड यूज कर लेते हैं। Salt plus less volatile acid, ठीक है, सॉल्ट और एसिड और मोर वोलेटाइल। अब लेस वोलेटाइल जो रहेगा वो हटेगा और मोर वोलेटाइल वाला आ जाएगा, यानी कि पावरफुल वाला। तो N A C L H two S O four हो गया, तो यहाँ हो गया N A H S O four और एच सी एल अलग हो गया। एन ए एन ओ थ्री हो गया, एच टू एस ओ फोर हो गया, N A H S O four हो गया, H N O three. Displacement reaction में हम लोग पढ़ते थे ना, एक एलिमेंट आता है दूसरे को, अ, डिस्प्लेस कर सकता है, अ, कर देता है on the basis of reactivity series, बस उसी तरीके का है। Normal salts are more volatile acids are displaced by a less और नॉन वोलेटाइल acids. Normal salt जो होता है ना वो मोर वोलेटाइल acids होता है, जो कि डिस्प्लेस्ड हो जाता है लेस नॉन वोलेटाइल एसिड्स से, ठीक है, लेस और नॉन वोलेटाइल एसिड से। उसी तरीके से, अ, यहाँ पर तो हम लोग देख लिए, both hydrochloric and nitric acid, both hydrochloric acid और nitric acid are formed by sulphuric acid. देखो यहाँ पर हम लोग को हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी मिल रहा था, यहाँ पर हम लोग को नाइट्रिक एसिड भी मिल रहा था, दोनों बनाया जा सकता है कौन सा एक एसिड को यूज करके, H two S O four, that is the sulphuric acid, ठीक है, एक का एन ए सी एल के साथ, एक का एन ए एन ओ थ्री के साथ। चलिए तो अब बात कर लेते हैं हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ acids का, ठीक है, बहुत सारा चीज़ पढ़ ली, अब फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड देख लेते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड में सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, टेस्ट। टेस्ट कैसा होता है भाई, सॉर हो गया, H two S O four example, H N O three हो गया, हाईली कोरोसिव होता है, ठीक है, ये हाईली कोरोसिव होता है, मतलब आपको नुकसान पहुंच सकता है, शुडंट बी टेस्टेड। अगर इसमें मतलब सॉर तो है, आप खट्टा ऐसा नहीं चख के देखेंगे तो एच टू एस ओ फोर जो है ना बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, एच एन ओ थ्री भी खतरनाक है, तो इसको टेस्ट नहीं किया जा सकता है, बस अलग अलग मेथड से बताया जा सकता है, ये बहुत ज़्यादा है, लिटमस पेपर है, ये बहुत सारा चीज़ होता है, ठीक है। फिजिकल स्टेट में आते हैं। फिजिकल स्टेट में क्या हो गया भाई, ये तो हमारा टेस्ट था, ये फिजिकल स्टेट में क्या एक सॉलिड है और एक लिक्विड है। तो सॉलिड में कौन कौन सा आ गया भाई, boric acid H three B O three, citric acid, boric acid ना यूज़ होता था, हम लोग जब कैरम खेलते थे ना तो उसमें बोरिक पाउडर हम लोग खरीदते थे, ठीक है ना, तो उसमें अंश होता था, कुछ ना कुछ पार्ट होता था बोरिक एसिड का, तो वो हम लोग खरीद के कैरम, वो बहुत चिकना होता है, बहुत चिकना। ऐसे तो हम लोग अरारोट भी डाल के खेल लेते थे वीडियो कैरम में, बट कैरम क्या होता है ना उसमें अरारोट चिपक जाता था, फिर उसको साफ करना पड़ता था अच्छे से, ऐसे होता तो वो भी बहुत स्मूथ, बट बोरिक एसिड कुछ ज़्यादा ही अच्छा होता था, तो ये बड़ा काम में आता था। Citric acid C six H eight O seven, C six H eight O seven citric acid का हो गया। टार्टरिक एसिड फार्मूला ध्यान में रखिएगा, ये सब नॉर्मली हम लोग को बुक्स वगैरह में फार्मूला मिलता नहीं है, ठीक है, आपके बुक में था इसलिए हम लिख दिए हैं। C four H six O six. Liquids में देख लेते हैं, acetic acid C S three C double O H हो गया, carbonic acid H two C O three हो गया और nitric acid H N O three हो गया।
ठीक है, acetic acid C S three C double O H, carbonic acid H two C O three, nitric acid H N O three हो गया। तो ये ध्यान में रखिएगा, फिजिकल स्टेट हो गया हमारा सॉलिड के फॉर्म में और लिक्विड्स के फॉर्म में, कौन सा कैसा स्टेट में मिलता है। इफेक्ट ऑन स्किन बहुत ही खतरनाक होता है भाई, हाईली कोरोसिव होता है एसिड, तो जाहिर सी बात है स्किन तो खराब होगा ही, पेनफुल बर्न्स हो, बर्न्स होता है। अगर मान लो H two S O four अगर बॉडी में गिर जाता है तो स्किन सीधा ब्लैक, एच एन ओ थ्री होता है तो येलो, एच सी एल में गिरता है तो स्किन एम्बर, एम्बर कलर होता है, मतलब थोड़ा सा बोल सकते हैं येलो से थोड़ा सा ब्राउन, ब्राउनिश टाइप का, ठीक है, वो चीज़ हो जाता है। तो ये सब नुकसान होता ही है, अब कलर मैटर नहीं करता है, बट हाँ कि ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है। इंडिकेटर्स का अगर बात करते हैं फिजिकल स्टेट में, लिटमस पेपर को क्या करता है, ब्लू टू रेड बना देता है। मिथाइल ऑरेंज जो होता है ना उसको ऑरेंज से पिंक बना देता है, और फिनोफ्थलीन जो होता है ना उसको रिमेन कलरलेस लगता है, मतलब उसमें कोई भी तरह का चेंजेस नहीं आता है। किसके लिए? acids के लिए, ठीक है। कंडक्टिविटी अगर देखते हैं तो कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी ये अच्छा इलेक्ट्रोलाइट होता है, क्योंकि इसमें हाइड्रोनियम आयंस, मिनरल्स, ये सब आयंस वगैरह होता है, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रिसिटी को बहुत अच्छे से कंडक्ट करता है, तो कंडक्टिविटी अच्छा है इसका, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट भी बोल सकते हैं। इलेक्ट्रोलाइट क्या बोलते हैं, जो मतलब अगर इलेक्ट्रोलाइट का हम डेफिनेशन बोल दें तो वैसा लिक्विड जिससे इलेक्ट्रिसिटी पास हो सके, ट्रैवल कर सके, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉन ट्रैवल कर सके, दैट इज इलेक्ट्रोलाइट। जैसे बहुत सारा होता है ना कि आप कॉपर सल्फेट सोल्यूशन हो गया, ये वो बहुत सारा चीज़ें है ना। चलिए भाई अब आते हैं chemical properties of acid. Chemical properties of acid में सबसे पहले हम लोग जो देखेंगे वो क्या है, रिएक्शन विथ एक्टिव metals. कि अगर एसिड का एक्टिव मेटल के साथ रिएक्शन होगा तो क्या होगा, तो एक्टिव मेटल प्लस एसिड, तो मेटेलिक सॉल्ट हो गया, हाइड्रोजन हो गया, तो M G two H C L हो गया। अब यहाँ पर हम लोग एक्टिव मेटल में कौन सा लिए, मैग्नीशियम। एसिड में ले लिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड, मेरा बना क्या, metallic salt M G C L two, और एक हाइड्रोजन गैस वो रिलीज हो गया। अप साइड का मतलब ये हो गया कि वो ऊपर उड़ गया। उसी तरीके से जिंक के साथ Z N C L, Z N C L two हो गया, एच टू हो गया। आयरन के साथ H two S O four react कराएं तो F E S O four और एच टू हो गया, ठीक है। इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या है, M N manganese H N O three. अब एच एन ओ थ्री मैंगनीज जो होता है ना वो एच एन ओ थ्री ना बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं, स्ट्रॉन्ग होता है, बहुत ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग होता है। तो उसको क्या करना पड़ता है ना, डाइल्यूशन बनाना पड़ता है। डाइल्यूशन कहने का मतलब क्या कि एच एन ओ थ्री को हम लिए हैं अगर कंटेनर में तो निन्यानवे वाटर लेंगे और एक परसेंट ये लेंगे हम लोग एसिड, तब जाकर हम लोग को कुछ सॉल्ट मिलता है और फिर ये हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। मतलब बहुत कम मात्रा में बहुत ही आ, ये रिएक्शन जो है ना बहुत ही क्या बोल सकते हैं उसको हम, मतलब नाम मात्र का होता है। अगर मान लीजिए पूरा का पूरा एच एन ओ थ्री ले लेते हैं ना तो मतलब मैग्नीशियम जो है ना वो ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा, कहानी उसका ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान में रखना है वन परसेंट डाइल्यूशन के साथ हम लोग काम करते हैं, मतलब वन परसेंट एसिड होगा और नाइन्टी नाइन परसेंट वाटर होगा, तब जाकर ऐसा कुछ शो करता है। क्लियर है।
Reaction with bases, bases के साथ रिएक्ट करता है एसिड तो क्या होता है, तो बॉय वो हम लोग जानते हैं neutralization रिएक्शन होता है। वो एसिड और बेस रिएक्ट करता है तो न्यूट्रलाइजेशन बनता है, सॉल्ट बनता है और वाटर बनता है। जैसे बेसिक ऑक्साइड कोई बना मिला एसिड के साथ तो सॉल्ट और प्लस वाटर, तो C U O H two S O four, C U S O four plus H two O हो गया। फिर N A O H, H N O three हो गया, N A N O three हो गया, प्लस एच टू ओ हो गया, ठीक है। Reaction with carbonates and bicarbonates, reaction with carbonates and bicarbonates, अगर एसिड का carbonates और बाइकार्बोनेट्स के साथ अगर रिएक्शन होता है तो क्या होता है भाई, तो सॉल्ट बनेगा, वाटर बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा। हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोल सकते हैं बाइकार्बोनेट्स को। तो C A C O three plus H C L लिए तो सी ए सी एल टू एक ठो सॉल्ट बन गया और वाटर बन गया और सी ओ टू रिलीज हो गया। फिर C A H C O three ले लिए तो एसिड के साथ रिएक्ट करा लिए कार्बन का, बाइकार्बोनेट बोलते हैं ना C A H C O three का, मतलब calcium bicarbonate, calcium hydrogen carbonate. C A C L two, two H two O और सी ओ टू अलग हो गया, ठीक है। तो ध्यान में रखना है, ये सब इंपॉर्टेंट है, ये सब छोटा छोटा चीज़ जो है ना वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर हो सकेगा तो हम ये छोटा छोटा टॉपिक यानी कि जो जनरल टर्म होता है रिएक्शन विद बेसिस, तो क्या बनाता है बेसिक ऑक्साइड प्लस एसिड, तो सॉल्ट और वाटर, इसका हम शॉर्ट्स बनाने का कोशिश करेंगे तो आपके लिए भी वो अच्छा हो जाएगा कि चलो अब क्विक रिविजन में आपको शॉर्ट्स वीडियो में वो दिख जाएगा, ठीक है। ऐसे तो अभी शॉर्ट्स जो वीडियो बनाते हैं ना वो मैथमेटिक्स से रिलेटेड ज़्यादा होता है, चाहे वो सीबीएसई का हो चाहे वो ICSE का हो, उसमें कॉन्सेप्ट बहुत होता है, तो छोटा छोटा कॉन्सेप्ट बताने में अच्छा होता है ताकि स्टूडेंट्स लोगों को ना कोई प्रॉब्लम ना हो। फटाक से अगर मान लो आधा घंटा भी शॉर्ट्स बैठ कर देख लेता है तो सारा का सारा रिवीजन दिमाग में हो जाएगा, है ना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। If the salt produce is insoluble, अगर सॉल्ट जो बन रहा है अगर वो इनसॉल्युबल है then the reaction does not proceed, तो रिएक्शन नहीं होगा। So we do not expect the lead carbonate to react with hydrogen hydrochloric acid और सल्फ्यूरिक एसिड। लीड कार्बोनेट जो होता है ना वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट नहीं होता है। Not does calcium carbonate react with sulphuric acid, और ना ही कैल्शियम कार्बोनेट रिएक्ट करता है किसके साथ, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ। तो ध्यान में रखना है कि अगर सॉल्ट जो बन रहा है अगर वो इनसॉल्युबल है तो ऐसा ऐसा कुछ होगा। जैसे यहाँ पर लीड कार्बोनेट है प्लस एच सी एल है, कोई रिएक्शन नहीं होगा। लीड कार्बोनेट है, एच टू एस ओ फोर है, कोई रिएक्शन नहीं होगा। कैल्शियम कार्बोनेट है, एच टू एस ओ फोर है, कोई रिएक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पर जितना चीज़ भी लिया गया है लीड कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट, सारा क्या है, इनसॉल्युबल सॉल्ट है, यानी कि ऐसा सॉल्ट है जो घुलता नहीं है, जिसके वजह से ये रिएक्शन नहीं होता। रिएक्शन कैसे हो, जब घुलेगा ही नहीं एच सी एल में, एच टू एस ओ फोर में घुलेगा ही नहीं, तो कहाँ से रिएक्शन होगा? तो रिएक्शन नहीं होता तो नहीं दिखता। ठीक है, समझ में आ गया। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका इनसॉल्युबल सॉल्ट वाला।
चलिए आगे देखते हैं, reaction with sulphate and bisulphites. Sulphate के साथ रिएक्ट करेगा acids तो क्या बनाएगा, बाईसल्फाइट्स के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा। तो सल्फाई, sulphate and bisulphite, C A S O three calcium sulphite लिए हैं और एच सी एल लिए हैं, तो मेरा एक सॉल्ट बना, एच टू बना और सल्फर डाइऑक्साइड बना, that is S O two. यही एस ओ टू हम लोग को एसिड रेन में लेके जाएगा, ठीक है। N A H S O three हो गया, यहाँ सोडियम बाईसल्फाइट हो गया, एच सी एल हो गया, मतलब एच सी एल के साथ रिएक्ट करा रहे हैं, हम लोग को एक सॉल्ट मिला, एच टू ओ मिला और S O two gas sulphur dioxide, जो कि बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है, पॉइजनस होता है हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी। और अगर वो एसिड रेन के फॉर्म में अगर नीचे आता है, एसिड रेन को बनाने का सबसे बड़ा वजह यही है, एसिड रेन जो बनता है ना वो इसी की वजह से बनता है, ठीक है। तो अगर रिएक्शन विथ सल्फेट और बाईसल्फाइड्स का भी हम लोग देख लिए। रिएक्शन विथ सल्फाइड्स, सल्फाइड्स के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या होगा, तो metal sulphides plus acid, salt और हाइड्रोजन सल्फाइड। तो जेड एन एस ले लिए, जिंक सल्फाइड हो गया हमारा, एच सी एल के साथ रिएक्ट करा दिए, Z N C L two H two S, hydrogen sulphide, जो जैसा कि हम लोग जनरल टर्म में देखे हैं। F E S plus H two S O four, F E S O four plus H two O, H two S hydrogen sulphide, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ तक वीडियो अगर अच्छा लग रहा है, समझाने का तरीका, सम-, बताने का तरीका, लिखने का तरीका, नोट्स लिखने का तरीका अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है, दोस्तों तक भी पहुंचा दीजिए। रिएक्शन विथ क्लोराइड्स, एसिड का क्लोराइड्स के साथ रिएक्शन होगा तो क्या होगा, chloride do not react with any of the dilute acid, कोई भी डाइल्यूट एसिड के साथ क्लोराइड रिएक्ट नहीं करता है। In general, in general chloride react with concentrated sulphuric acid, अगर क्लोराइड रिएक्ट करता है तो वो कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है on warming to liberate hydrogen chloride, ठीक है। और वो भी क्या होता है, मतलब कि बहुत, अ, मतलब स्लो रिएक्शन बोल दो चाहे, अ, नॉर्मल रिएक्शन बोल दो। सोडियम क्लोराइड हो गया, H two S O four conc लेना ले रहे हैं तो अगर 200 डिग्री से नीचे अगर ले रहे हैं तो N A H S O four H C L release हो गया। और फिर यही N A C L H two S O four अगर 200 डिग्री से ऊपर ले रहे हैं तो N A two S O four और एच सी एल। तो सोडियम सल्फेट और sodium hydrogen sulphide, hydrogen sulphate, ये दोनों अलग-अलग चीज़ मिलना है। डिपेंड करता है सिर्फ क्या भाई कि 200 डिग्री से नीचे और 200 डिग्री से ऊपर है, ठीक है। On warming to liberate hydrogen chloride, warming करने पर मतलब टेम्परेचर बढ़ाने पर और घटाने पर, ऐसा ही इसमें और कुछ है नहीं। रिएक्शन विथ क्लोराइड्स हो गया। चलिए नेक्स्ट क्या है, रिएक्शन विथ नाइट्रेट्स। अगर एसिड नाइट्रेट्स के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बनेगा, nitrates do not react with dilute acid, dilute acid के साथ नाइट्रेट, अ, रिएक्ट नहीं करता है। However lead nitrate solutions react with both dilute H C L, मतलब कुछ ऐसा है लीड नाइट्रेट जैसे जो बोथ डाइल्यूट एच सी एल के साथ और dilute H two S O four के साथ रिएक्ट करके इनसॉल्युबल लीड सॉल्ट बनाता है। जैसे P B N O three का whole two plus two H C L, H C L two तो लगाया हुआ है वो हमारा बैलेंस करने के लिए, ठीक है, तो P B C L two बन गया और एच एन ओ थ्री हो गया। तो P B C L two क्या होता है भाई, हमारा इनसॉल्युबल लीड सॉल्ट होता है, इसमें भी और इसमें भी। P B N O three का whole two plus H two S O four, P B S O four और प्लस एच एन ओ थ्री। तो यहाँ पर अलग से एसिड मिल गया हम लोग को, बट ये जो मिल रहा है that is insoluble lead salt. Nitrates when heated with conc sulphuric acid, अगर नाइट्रेट्स को कॉन्क सल्फ्यूरिक एसिड्स के साथ हीट किया जाता है produces more volatile nitric acid, ये प्रोड्यूस करता है ज़्यादा वोलेटाइल नाइट्रिक एसिड्स को, ठीक है। जैसे K N O three potassium nitrate हो गया, H two S O four हो गया, के एच एस ओ फोर और एच एन ओ थ्री हो गया, है ना। वोलेटाइल नाइट्रिक एसिड बहुत ज़्यादा वोलेटाइल हो जाता है। K N O three, H two S O four, तो फिर के टू एस ओ फोर हो गया और एच एन ओ थ्री, तो ये सब क्या हो गया, मोर वोलेटाइल नाइट्रिक एसिड बोल सकते हैं, ठीक है। ध्यान में रखना है, equations को ध्यान में रखना ही पड़ेगा आपको, है ना। आप अगर ICSE में तो लैब वगैरह बहुत अच्छे से होता है, अगर होता है तो उसको भी ध्यान में रखना है। अगर वो याद रखिएगा, ध्यान में रखिएगा तो आपका विजुअलाइजेशन स्ट्रांग हो जाएगा, तो आपको कोई भी चीज़ देख के याद रखने का ऑब्जर्वेशन जो स्किल होता है ना वो बढ़ जाएगा, जिसके वजह से आपको कोई भी चीज़ याद रखने में बड़ा हेल्पफुल होगा, ठीक है ना। किसी को रट के चीज़ आप नहीं याद कर सकते हो, रटोगे आप एग्ज़ाम के जो पीयर प्रेशर जो जिसको बोलते हैं ना, उसमें आपका सारा का सारा दिमाग से सब कुछ खाली हो जाएगा। तो आप समझो, देखो, ठीक है ना, उसको ऑब्जर्व करो, देखो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार लिखो, लिखने से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है। तो अगर नहीं लिखोगे ना तो आपके लिए मतलब वो हो गया, पढ़ा लिखा सब बेकार हो जाएगा, क्योंकि वहाँ जाकर आप भूल जाओगे, है ना। एग्जाम टाइम में आप क्या करोगे, एग्जाम टाइम में तो आप नोट्स ही निकाल के ना रिवीजन करोगे, तो लिखोगे ही नहीं तो रिवीजन कहाँ से करोगे, है ना। आप सोच रहे हो कि अगर एग्ज़ाम टाइम आएगा तो एग्ज़ाम टाइम में हम बस बुक निकालेंगे और पूरा पढ़ लेंगे, वो अगर वैसा होता तो आज सारा का सारा ICSE सब लोग टॉपर ही बन जाता, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। जो पढ़ता है, जिसका ऑब्जर्वेशन अच्छा है, जो अपना दिमाग लगा रहा है, थोड़ा सा जैसे होता है ना hard work with smartness, hard work with smart work, तो वो ही आगे निकलता है। खाली हार्ड वर्क कर लेने से नहीं होगा। आप लिखने को बोल दिए तो अब लिखे जा रहे हो, लिखे जा रहे हो, लिखे जा रहे हो, तो वो डायरेक्शन ही गलत हो जाएगा, आप समझ नहीं रहे हो उसको, उसको पढ़ नहीं रहे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एसिड रेन के बारे में देख लेते हैं फटाक से। एसिड रेन क्या होता है? अब देखिए एसिड रेन का कहानी सिंपल सी चीज़, चीज़ है। बहुत सारा एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में बहुत सारा टाइप का गैसेस होता है जो रिलीज होते रहता है, जैसे फैक्ट्री से, गाड़ी से, चिमनी से, ये सब सारा फैक्ट्रीज वगैरह से। एन ओ टू हो गया, एस ओ टू हो गया, ठीक है। तो ये एस ओ टू हो गया, फिर एटमॉस्फेयर में हमारा ऑक्सीजन होता है और फिर वाटर वगैरह तो बादल में मिल ही जाता है। जब ये सब सब रिएक्ट करता है, जैसे एस ओ टू हो गया, ओ टू हो गया और वाटर हो गया, जब ये सब रिएक्ट किया, सन का लाइट लगा तो बना क्या, H two S O four, ठीक है ना, H two S O four hydrogen sulphate, जो कि एसिड रेन का एक फॉर्म होता है। अगर एन ओ टू के बारे में देखा जाए तो एन ओ टू फिर ओ टू और एच टू ओ तो मिल ही जा रहा है। एच एन ओ थ्री जो कि होता है नाइट्रिक एसिड, ये तो और ख़तरनाक होता है, ठीक है, ये सब बहुत ज़्यादा डैमेज करता है। जैसे एसिड, एसिड तो समझ में आ गया कि क्या हुआ, देखो नीचे से इवेपोरेशन हुआ, पानी के साथ, अ, हमारा वो भी जा रहा था, वाटर वेपर है, ऊपर पानी जा रहा है, या एन ओ टू हो गया, एस ओ टू हो गया, ये गया पानी के साथ मिला, रिएक्ट किया, विंड चला, कंडेंस हुआ और ऊपर पानी के साथ फिर से गिरा, तो उसमें एच टू एस ओ फोर और एच एन ओ थ्री मिला। अब वो गिरेगा ज़मीन पर तो क्या क्या नुकसान करेगा, damages the leaf of plants and trees, plants and trees का लीफ खराब कर देगा, पूरा का पूरा प्लांट खराब करने का क्षमता रखता है ये। Remove basic nutrients from soil, जो सॉइल में जो बेसिक न्यूट्रिएंट्स जो होता है ना उसको हटा देता है, लेयर खराब कर देता है, तो पेड़ पौधा सड़ गल जाएगा। Cause respiratory problem in human beings animals, अगर ह्यूमन बीइंग और एनिमल्स में देखा जाए तो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होगा, बहुत ज़्यादा मात्रा में एस ओ टू बढ़ जाएगा तो, ठीक है। Affect plant and animal life in aquatic ecosystem, अगर इक्वेटिक इकोसिस्टम मतलब पानी के अंदर में अगर जैसे तालाब में जा रहा है वही पानी, तो क्या करेगा, प्लांट और एनिमल लाइफ को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। Corrodes water pipe resulting in leaching of heavy metals such as iron, lead, lead and copper, दो बार लिखा गया lead, copper into the drinking water. अब क्या होगा, अब ये हाईली कोरोसिव होता है ये सब, नाइट्रिक एसिड वगैरह, तो क्या करेगा, metals को कोरोड करेगा, uh, मतलब, uh, जंग लगाएगा, ख़राब करेगा, और वही metals से फिर पानी में वो उसका मटेरियल मिलेगा, तो क्या होगा, पानी पॉइजनस होगा और जो कि ड्रिंकिंग वाटर को ख़राब करेगा। ये सब चीज़ है। फिर डैमेजेस बिल्डिंग्स, क्या लिख दिया, इंसिडेंट डैमेजेस बिल्डिंग्स, एंशियंट होगा, यहाँ पर इंसिडेंट लिखा गया भैया, है ना, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा एंशियंट, ठीक है, एंशियंट होगा यहाँ पर। तो ancient building damages, ancient building damages building as reacts with the stone और metals, एंशियंट बिल्डिंग्स यहाँ लिखें, डैमेज करता है, समझ लीजिए आप, यहाँ पर थोड़ा सा इधर उधर हो गया। तो एंशियंट बिल्डिंग्स जो हो गया, चाहे और भी जो पुराना पुराना बिल्डिंग जैसे लाल किला, ताजमहल, ये सब सब जो होता है ना, सब ये सब डैमेज हो जाता है, बड़ा बड़ा बिल्डिंग्स डैमेजेस हो सकता है। कैसे डैमेज होता है, उसके पीछे का रिएक्शन क्या है, जैसे मान लीजिए वो मार्बल से बना हुआ है, C A C O three, H two S O four मिला तो बनाया C S O four, calcium sulphate, hydrogen और सी ओ टू, ये एसिड होता है, ठीक है, जिसके वजह से क्या होता है, layer by layer, layer by layer, layer by layer marble का क्या होता है, कहानी खत्म हो जाता है, तो वो खराब हो जाता है, डैमेज हो जाता है, ठीक है। चलिए, general use of some acids last है, मतलब इस acids पोर्शन का, एसिड बेस सॉल्ट में एसिड हम इस वीडियो में पूरा का पूरा कवर किए और उसमें ये लास्ट स्लाइड है। General use of some acids, सबसे पहला बोरिक एसिड, आई वॉशेस और एंटीसेप्टिक यूज हो जाता है। सिट्रिक एसिड, ठीक है, food preservation, vitamin C preparations में हो गया। ऑक्सैलिक एसिड इंक स्टेन रिमूवर, इंक का स्टेन अगर दाग लग जाता है तो उसमें से मिट जाता है, ठीक है ना। ऐसे भी देखा जाता है, अगर आप घर में कपड़ा वपड़ा में कुछ दाग लग गया ना, उस पर टमाटर रगड़िए, टमाटर रगड़िएगा ना ठीक हो जाएगा। कार्बनिक एसिड हो गया, फ्लेवर्ड ड्रिंक्स हो गया, फ्लेवर्ड ड्रिंक्स बना जाता है कार्बनिक एसिड से, सॉफ्ट ड्रिंक्स में डाला जाता है। टार्टरिक एसिड बेकिंग पाउडर बनाया जाता है। एसिटिक एसिड टेब, टेबल सॉल्ट और टेबल विनेगर जिसको बोलते हैं, टेबल सॉल्ट नहीं टेबल विनेगर जो नॉर्मली देखते हैं होटल्स वगैरह में, कुकिंग में यूज़ हो जाता है। Hydrochloric acid cleaning of metals items use हो जाता है, metals आइटम्स को क्लीन करने के लिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं रख सकते, वो कोरोसिव होता है ना, जिसकी वजह से ख़राब भी कर सकता है। Benzoic acid preservation of food and making of perfumes and medicine, food को प्रिजर्व करना है, परफ्यूम को बनाना है और मेडिसिन बनाना है, तो इसमें बेंजोइक एसिड का यूज़ हो जाता है। नाइट्रिक एसिड एक्सप्लोसिव में, ठीक है ना, टीएनटी वगैरह बनाने में, और फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर्स में यूज़ होता है, ठीक है। तो ये सब इतना सारा जो चीज़ था ना वो था acids के लिए। तो अगर acids आपको, मेरे हिसाब से तो acids में इतना ही है। हाँ, क्वेश्चंस कुछ कुछ है, कुछ क्वेश्चंस है वो आप लोग कमेंट में करके बताना कि हाँ सर क्वेश्चंस का भी एक वीडियो चाहिए, तो कमेंट में आप लोग लिख देना यस क्वेश्चन, क्या लिखना होगा, यस क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन, चाहे सीधा लिखना वाई और क्यू लिख देना, वाई और क्यू कमेंट में लिखो, जितना ज़्यादा कमेंट आएगा उसी हिसाब से हम क्या करेंगे, हम वीडियो को बनाएंगे, आगे करेंगे, कंटिन्यू कर देंगे कि हाँ चलो ठीक है क्वेश्चंस भी चाहिए आप लोगों को, ठीक है। तो अगर यहाँ तक पहुँच गए इसका मतलब कि आप डेडिकेटेड हैं, आप पढ़ना चाह रहे हैं, पढ़ भी रहे हो अच्छे से, तो बस ऐसे ही पढ़ते रहो। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक भी कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है। दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी एक अच्छा कंटेंट एक रिटर्न फॉर्मेट में मिल जाए, ताकि रिवीजन के टाइम में उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Acids तो हम लोग पढ़ लिए, अब बेसिस पढ़ेंगे, तो बेसिस के वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.